ओम शांति। आज हम मीठे बाबा के 20 जून 2024 के मीठे महावाक्य सुनेंगे। प्यारे बाबा आज हम बच्चों को कहते हैं, मीठे बच्चे, अब चने मुट्ठी के पीछे अपना समय बर्बाद नहीं करो। अब बाप के मददगार बन, बाप का नाम बाला करो। ब्रह्मा बाबा ने जैसे ही ये निश्चय किया कि शिव बाबा परमात्मा का ये संदेश है या ये श्रीमत है कि तुम्हें नई दुनिया बनानी है, तो बाबा ने क्या किया? सर्वस्व त्याग कर और बाबा के कार्य में मददगार बने। अब आज बाबा कहते हैं कि चने मुट्ठी है ना, जो धन विनाशी है, जो यही छूट जाना है, उस धन के पीछे अपनी भविष्य कमाई को नहीं छोड़ना है। और ख़ास बाबा कहते चलो कई ऐसे होते जिनकी बहुत लौकिक जिम्मेवारियां हैं, तो वो तो चलो, हालांकि बाबा ने तो लौकिक में रहते जिम्मेवारी होते भी सर्वांश त्याग किया और एग्जाम्पल सेट किया, लेकिन फिर भी बाबा कहते चलो कोई ऐसे भी हैं जो कहें कि अच्छा हम पर जिम्मेवारी है, लेकिन ख़ास कन्याओं के लिए बाबा कहते कि अब चने मुट्ठी के पीछे अपने भविष्य राजाई नहीं छोड़ो। प्रश्न है, इस ज्ञान मार्ग में तुम्हारे कदम आगे बढ़ रहे हैं, उसकी निशानी क्या है? अब कदम आगे बढ़ने की निशानी क्या है? कदम आगे बढ़ेंगे जब याद की यात्रा अच्छी होगी। तो बाबा कहते जिन बच्चों को शांति धाम और सुख धाम सदा याद रहता है, याद के समय बुद्धि कहाँ पर भी भटकती नहीं है, है ना। अगर याद की यात्रा है और उस यात्रा में बुद्धि भटकती नहीं है, एक रस यात्रा में आगे बढ़ रहे हैं, बुद्धि में व्यर्थ के ख्यालात नहीं आते, बुद्धि एकाग्र है, झुटका नहीं खाते, खुशी का पारा चढ़ा हुआ है, तो इससे सिद्ध है कि कदम आगे बढ़ रहे हैं। क्योंकि अगर व्यर्थ ख्यालात हैं, बुद्धि भटकती है, झुटका खाते हैं, खुशी का पारा नहीं चढ़ता, तो इसका मतलब क्या है कि याद की यात्रा ठीक नहीं चल रही, तो नेचुरल है कदम आगे नहीं बढ़ते। और ये निशानियाँ हैं कि बुद्धि भटकती नहीं, एकाग्र है, खुशी का पारा चढ़ता है, झुटका नहीं खाते, एक रस याद में रहते हैं, शांतिधाम सुखधाम भी याद रहता है, तो इसका मतलब कदम आगे बढ़ रहे हैं। ओम शांति। बच्चे इतना समय यहाँ बैठे हैं, दिल में भी आता है कि हम जैसे शिवालय में बैठे हैं, क्योंकि शिवालय माना शिव बाबा का घर और प्रैक्टिकल में संगम युग तो शिवालय है, हम तो डायरेक्ट बाबा के छत्र छाया में बैठे हैं। शिव बाबा भी याद आ जाता है, स्वर्ग भी याद आ जाता है, याद से ही सुख मिलता है। कल भी बाबा ने कहा था ना, सारी बात बुद्धि की है, बुद्धि बल से बाबा याद है, स्वर्ग के सुख याद है तो सुख मिलता है। सारी बात याद की है, याद से सुख मिलता है। इसको अंडरलाइन करना। दुनिया में मनुष्य कहते हैं सुख के सुख चाहिए, कितने प्रयत्न करते हैं, लेकिन बाबा कहते हैं सुख कैसे मिलता है? याद से। ये भी बुद्धि में याद रहे कि हम शिवालय में बैठे हैं, वो भी कौन सी याद से है ना। तो बुद्धि में याद रहे कि हम शिवालय में बैठे हैं, शांतिधाम सुखधाम जा रहे हैं, तो इस याद से सुख मिलता है। ये भी बुद्धि में याद रहे हम शिवालय में बैठे हैं तो भी खुशी होगी, है ना। बाबा ने कहा ना, याद की यात्रा से खुशी का पारा चढ़ता है। जाना तो आखिरी सभी को शिवालय में है, अभी भी शिवालय है और फिर जहाँ जा रहे हैं वो भी शिवालय है, क्योंकि परमधाम को भी शिवालय ही कहेंगे, शिव बाबा के साथ निवास करते उस शिवालय में, और फिर स्वर्ग को भी शिवालय कहेंगे। ज़रूर वहाँ बाबा नहीं है, लेकिन बाबा का स्थापन किया हुआ स्वर्ग है तो वो भी शिवालय है। शांति धाम में कोई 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 को बैठ नहीं जाना है। बाबा कहते शिवालय में जाएंगे, है ना, शांति धाम भी जाएंगे, लेकिन वहाँ बैठेंगे नहीं, फिर वहाँ से आना है सुख धाम में। वास्तव में तो शांति धाम को भी शिवालय कहेंगे और सुख धाम को भी शिवालय कहेंगे, दोनों ही स्थापन करते हैं। तुम बच्चों को याद भी दोनों को करना है, है ना। तो बाबा कहते बाबा को भी याद करना है, शांति धाम को भी, सुख धाम को भी।
वो शिवालय है शांति के लिए और वो शिवालय है सुख के लिए, है ना। तो शिव बाबा शांति सुख दोनों का वर्षा देते हैं। तो शांति धाम शिवालय में शांति का वर्षा मिलता और सुख धाम शिवालय में सुख का। और ये है दुख धाम। अभी तुम संगम पर बैठे हो। शांति धाम और सुख धाम के सिवाय और किसकी भी याद नहीं होनी चाहिए। भल कहाँ भी बैठे हो, धंधे आदि में बैठे हो, तो भी बुद्धि में दोनों शिवालय याद आने चाहिए, क्योंकि याद से ही कमाई है, याद से ही सुख है। बाबा कहते हाथ काट दे दिल याद दे, है ना। भले ही हाथों से कुछ भी कर रहे हैं, लेकिन बुद्धि में शांति धाम सुख धाम रहे। बाबा कहते एक आंख में मुक्ति, एक आंख में जीवन मुक्ति रहे। दुख धाम भूल जाना है। बच्चे जानते हैं ये वैश्यालय है। दुख धाम अब खत्म हो जाना है। ये दुनिया, ये बाबा कहते हैं इस दुनिया को क्या नाम देंगे? एक तो दुख धाम, दूसरा वैश्यालय, क्योंकि विषय विकारों की दुनिया है। और बाबा कहते ये दुनिया अब ख़त्म होनी है, तो जो ख़त्म होनी है उसको याद क्यों करना है? यहाँ बैठे तुम बच्चों को झुटका आदि भी नहीं आना चाहिए, है ना। झुटका किसकी निशानी है, है ना? उदासी की। जब खुशी की कमाई, खुशी नहीं है, कमाई नहीं है, तो झुटके आते हैं। जब कमाई होती है तो कभी झुटके नहीं आते। तो अगर झुटके आ रहे हैं माना एक्यूरेट याद में नहीं बैठे हैं। बहुतों की बुद्धि कहाँ कहाँ और तरफ चली जाती है, है ना। क्लास में भी बैठे हैं, बाबा के सम्मुख बैठे भी बात तो सारी बुद्धि की है, बुद्धि भटकती है, पुरानी दुनिया के विस्तार विकार में जाती है, तो नेचुरल है झुटके आएंगे, उदासी आएगी। माया के विघ्न पड़ते हैं। तुम बच्चों को बाप घड़ी घड़ी कहते हैं, बच्चे मन मना भव। बाबा कहते हैं मन बुद्धि की तार एक बाबा से लगी रहे। भिन्न भिन्न प्रकार की युक्तियां भी बतलाते हैं, है ना। कितनी युक्ति बताते हैं बाबा को, कितने रूपों से, कितने संबंधों से याद करो, है ना। बाबा को उनकी बाबा जो प्राप्तियां देते हैं, बाबा जो अनुभव कराते हैं, उस आधार से याद करो। तो बाबा कितनी युक्ति बताते हैं कि एक बाप की याद में हम एक रस कैसे बैठे।
यहाँ बैठे हो तो बुद्धि में ये याद करो कि हम पहले शांति धाम शिवालय में जाएंगे, फिर सुख धाम में आएंगे। फिर बाबा ने हमें याद की यात्रा के लिए ये भी बताया कि बाप को याद भी कर सकते, घर को भी, नई दुनिया को भी, और फिर स्वदर्शन चक्र भी फिरा सकते। ऐसा याद करने से पाप कटते जाएंगे, वरना क्या है, माया जो है वो सूक्ष्म पाप करवाती जाती। और देखो यही मन बुद्धि है, अगर श्रीमत पर इसको मन मनाभव किया तो पाप कटेंगे, और नहीं तो यही मन बुद्धि सूक्ष्म पाप बनाते जाते। जितना तुम याद करते हो उतना कदम बढ़ाते हो, है ना। और अभी चढ़ती कला में तो एक एक कदम की वैल्यू है। यहाँ और कोई ख्यालात में नहीं बैठना चाहिए, नहीं तो तुम औरों को नुकसान पहुंचाते हो। इसको भी अंडरलाइन करना। एक तो अपनी कमाई नहीं होती, वो एक बात, दूसरा औरों को भी नुकसान पहुंचाते हो। और, और जो दूसरे हैं वो तो भले ही अपनी अच्छी स्थिति में उनको नुकसान ना भी हो, लेकिन वो जो नुकसान पहुंचाने का बोझ है वो तो खुद पर चढ़ता है ना। क्योंकि जहां हर एक बाबा की याद में बैठे हैं वहां हमारी बुद्धि भटकती रहे तो कमाई के बजाय और ही घाटा पड़ जाता, फायदे के बदले और ही नुकसान करते हो। आगे जब बैठते थे तो सामने कोई को जांच करने के लिए बिठाया जाता था, कौन झुटका खाते हैं, कौन आंखें बंद करके बैठते हैं, तो फिर बड़ा खबरदार रहते थे, क्योंकि सबको क्या है, बाहर से कोई मॉनिटर करे तो खबरदारी रहती है। लेकिन बाबा कहते हैं यहाँ अपने फ़ायदे घाटे को देखकर अटेंशन देना चाहिए। ऐसे नहीं कोई और जांच कर रहा है तो झुटका नहीं खाएं, है ना, या आंखें बंद कर करके ना बैठे। लेकिन बाबा कहते हैं अपनी जांच खुद को करनी चाहिए। बाप भी देखते थे इनका बुद्धि योग कहाँ भटकता है क्या, या झुटका खाते हैं क्या। ऐसे भी बहुत आते हैं जो कुछ भी समझते नहीं हैं, है ना, भल मुरली सुनते हैं पर समझ में कुछ भी नहीं आता, क्योंकि बुद्धि को ताला पड़ा हुआ है और पुरुषार्थ भी नहीं करते कि ताला खुले, तो बैठे हैं भले लेकिन समझ में कुछ नहीं आता। ब्राह्मणियाँ ले आती हैं, शिव बाबा के आगे बड़े अच्छे बच्चे होने चाहिए।
है ना। बाबा कहते बच्चे बड़े अच्छे होने चाहिए, क्योंकि बाबा कहते ज्ञान सागर के सम्मुख बैठे हो, है ना, सर्व संबंधों का रस देने वाले, सर्व प्राप्तियां देने वाले बाबा के सामने बैठे हो, बेहद का वर्षा देने वाले बाप के सामने बैठे हो, तो ऐसे पात्र बच्चों को बैठना चाहिए जो गफलत में नहीं रहे, क्योंकि ये कोई ऑर्डिनरी टीचर नहीं है, है ना। तो अच्छे टीचर के सामने अच्छे स्टूडेंट बैठे। बाप बैठ सिखलाते हैं, यहाँ बहुत सावधान होकर बैठना चाहिए, है ना। बाबा कहते हैं बहुत अटेंशन देकर। बाबा कई बार कहते हैं बच्चा चात्रक हो, है ना, जैसे चात्रक पक्षी होता है ना, वो स्वाति नक्षत्र की एक बूंद के लिए जैसे मुंह खोले बैठा रहता है, ऐसे बुद्धि खोल कर बैठे चात्रक बच्चों की तरह अटेंशन दे, एक एक ज्ञान रतन धारण करते जाए, बाबा की याद में बैठे। बाबा पंद्रह मिनट शांति में बिठाते हैं, तुम तो घंटा दो घंटा बैठते हो, सब तो महारथी नहीं है, जो कच्चे हैं उनको सावधान करना है। बाबा कहते अच्छे अच्छे बच्चे तो दो दो घंटा बैठते हैं, बाबा तो सम्मुख कितना पंद्रह मिनट बिठाएंगे, मुरली से पहले थोड़ा बाद में। लेकिन बाबा कहते अपना योग का चार्ट खुद रखना है, दो दो घंटे तो कम से कम सुबह बैठे, और सब महारथी नहीं है। तो ये मुरली जब चलती है तो कच्चों को भी अटेंशन दिलाया जाता है और महारथियों को भी माया से सावधान किया जाता है। सावधान करने से सुजाग हो जाएंगे। जो याद में नहीं रहते, व्यर्थ ख्यालात चलाते रहते हैं, वो जैसे विघ्न डालते हैं, क्योंकि बुद्धि कहाँ न कहाँ भटकती है। महारथी, घोड़े सवार, प्यादे सब बैठे हैं। बाबा कहते एक ही क्लास में महारथी भी हैं, घोड़े सवार भी हैं, प्यादे भी हैं, लेकिन अटेंशन देना चाहिए, सावधानी रखनी चाहिए कि हम बैठे हैं तो अपनी पूरी कमाई करें, बुद्धि को भटका कर और नुकसान ना करें। बाबा आज विचार सागर मंथन करके आए थे। म्यूजियम में अथवा प्रदर्शनी में तुम बच्चे जो शिवालय, वैश्यालय और पुरुषोत्तम संगम युग तीनों ही बताते हो, ये बहुत अच्छा है समझाने के लिए, है ना। म्यूजियम में हमारा चित्र है ना कि वैश्यालय से निकले, संगम युग में आहुति डाली और शिवालय की तरफ चले। तो बाबा कहते हैं ये चित्र बहुत अच्छा है समझाने के लिए। ये चित्र बहुत बड़े बड़े बनाने चाहिए।
सबसे अच्छा बड़ा हॉल इनके लिए होना चाहिए, क्योंकि इसमें बिल्कुल स्पष्ट होता है कि कैसे एक ही समय पर जैसे कलयुग से निकल संगम युग पर विकारों की आहुति दे सतयुग के लायक बन रहे हैं। तो ऐसा बड़ा चित्र होना चाहिए जो मनुष्यों की बुद्धि में झट बैठे। बच्चों का विचार चलना चाहिए कि इसमें हम इम्प्रूवमेंट कैसे लाएं, है ना, और भी स्पष्ट संगम युग कैसे दिखाएं, और भी स्पष्ट वैश्यालय और शिवालय का कॉन्ट्रास्ट कैसे दिखाएं। पुरुषोत्तम संगम युग बहुत अच्छा बनाना चाहिए, उससे मनुष्यों को बहुत अच्छी समझानी मिल सकती है, क्योंकि मनुष्य जो है वो चित्रों से बहुत अच्छा समझता है। तो बाबा कहते चित्र में कोई बात स्पष्ट होना तो बुद्धि में छप जाती है। तपस्या में भी तुम पाँच छः को बिठाते हो, परंतु नहीं, दस पंद्रह को तपस्या में बिठाना चाहिए। तो संगम युग को बहुत स्पष्ट दिखाना चाहिए। बड़े बड़े चित्र बनाकर क्लियर अक्षर में लिखना चाहिए। तुम इतना समझाते हो फिर भी समझते थोड़ी हैं, समझते तो करते ना। तुम मेहनत करते हो समझाने के लिए, पत्थर बुद्धि है ना, तो पत्थर बुद्धि को पारस बनाने में तो बहुत मेहनत लगती है, है ना। और पारस हम भी नहीं बना सकते, पारस तो अपने पुरुषार्थ से बनेंगे। तो पत्थर बुद्धि को समझा समझा कर पुरुषार्थ के लिए प्रेरणा देने में भी मेहनत बहुत लगती है। तो जितना हो सके अच्छी रीति समझाना चाहिए। जो सर्विस में रहते हैं उन्हों को सर्विस बढ़ाने का ख्याल रहता है, है ना। जो सर्विस में नहीं रहते उनको तो लगता है बस इतना हो गया उतना हो गया काफ़ी है, इतना क्यों करते हैं उतना क्यों करते हैं। लेकिन बाबा कहते हैं जो सर्विस में रहते हैं उनको तो सर्विस बढ़ाने का ख्याल रहता है, उनको ये फील होता है कि इस सर्विस से तो नई दुनिया बन रही है, ये सर्विस तो हम श्रीमत प्रमाण कर रहे हैं। तो बाबा कहते हैं उनको तो ख्याल रहता है। तो बाबा कहते हैं उनको सर्विस बढ़ाने का ख्याल करना है। प्रोजेक्टर प्रदर्शनी में इतना मज़ा नहीं है जितना म्यूज़ियम में है। अब सोचो, देखा जाए तो प्रोजेक्टर प्रदर्शनी में तो बहुत कम रिसोर्सेज लगते हैं, म्यूज़ियम में तो बड़ा खर्चा होता है। लेकिन बाबा कहेंगे म्यूज़ियम लगाओ, है ना, अच्छी सेवा करो। और सर्विस में रहने वालों को ही ख्याल करना होता है कि कैसे वृद्धि करें, है ना। जो सर्विस में नहीं रहते उनको तो ऐसा लगता ही नहीं कि इतनी वृद्धि करनी चाहिए।
प्रोजेक्टर से तो कुछ भी समझते नहीं। सबसे अच्छा है म्यूज़ियम, भल छोटा हो। एक कमरे में तो ये शिवालय, वैश्यालय और पुरुषोत्तम संगम युग का सीन हो। बाबा कहते हैं एक पूरा कमरा है ना, ये शिवालय, वैश्यालय और पुरुषोत्तम संगम युग के सीन में लगाओ। समझाने में बड़ी विशाल बुद्धि चाहिए, है ना, क्योंकि अगर हमारी बुद्धि संकीर्ण होगी तो समझने वाले की भी बुद्धि में उतना ही बैठेगा। लेकिन बेहद की बुद्धि से बताएंगे तो उनकी बुद्धि में भी जो मन चित्त में भी नहीं था वो बात बैठेगी। बेहद का बाप बेहद का टीचर आए हैं तो बैठ थोड़ी जाएंगे। सुनो अभी, है ना, कन्याएं खास कर सुनो। बेहद का बाप बेहद का टीचर आए हैं तो बैठ थोड़ी जाएंगे कि बच्चे एमए बीए पास कर लें, है ना। कन्याओं को कहते हैं कि ईश्वरीय कार्य में मददगार बनो, तो क्या कहते हैं, अभी बीए करना है, अभी एमए करना है। बाबा कहते हैं बाबा तुम्हारे लिए बैठे थोड़ी रहेंगे कि तुम एमए बीए करते रहो। बाप बैठा थोड़ी रहेगा, थोड़े टाइम में चला जाएगा। ये तो अभी नहीं तो कभी नहीं की बाजी है ना। बाकी थोड़ा समय है तो भी जागते नहीं हैं, है ना। कुंभकर्ण की नींद में सोए पड़े रहते हैं। अच्छी अच्छी जो बच्चियां होंगी वो कहेंगी कि इन चार पाँच सौ रुपए के लिए क्यों हम मुफ्त अपना टाइम बर्बाद करें, है ना। अच्छे बच्चे तो समझेंगे कि ये विनाशी कमाई तो चने जैसी है, उसके लिए संगम युग के हीरे तुल्य जीवन को क्यों बर्बाद करना है। फिर शिवालय में हम क्या पद पाएंगे? सच्ची कमाई नहीं करेंगे तो शिवालय में क्या पद पाएंगे? बाबा देखते हैं कुमारियां तो फ्री हैं, फ्री है माना बंधन मुक्त है। कुमारियों को कम से कम भारत में तो ये कल्चर नहीं था कि कुमारियों को कोई जिम्मेवारी फील कराते थे, है ना। फ्री है, बंधन मुक्त है। भल कितना भी बड़ा पगार हो तो भी ये तो जैसे मुट्ठी में चने हैं ना, ये सब खलास हो जाएंगे। भले बड़े से बड़ी सैलरी भी आती हो तो भी क्या है, वो तो विनाशी कमाई है, कुछ भी रहेगा नहीं। बाप चने मुट्ठी अब छुड़ाने आए हैं, परंतु छोड़ते ही नहीं है, है ना। ऐसे मुट्ठी पकड़ के बंदर से कुछ छुड़ाना मुश्किल होता है ना, बाबा कहते बंदर की तरह पकड़ के रखते हैं। उसमें है चने मुट्ठी, इसमें है विश्व की बादशाही। अब बाबा विश्व की बादशाही दे रहे, लेकिन चने मुट्ठी छोड़े तब तो विश्व की बादशाही मिले। वो तो पाई पैसे के चने हैं, उनके पिछाड़ी कितना हैरान होते हैं। कुमारियां तो फ्री है, वो पढ़ाई तो पाई पैसे की है।
उनको छोड़ ये नॉलेज पढ़ते रहें तो दिमाग भी खुले। बाबा कहते हैं वो नॉलेज तो ना दिमाग खोलती है ना कुछ, सिर्फ उसके पिछाड़ी पड़ के अपना भाग्य बिगाड़ते हैं। लेकिन बाबा कहते हैं ये नॉलेज पढ़ें तो दिमाग भी खुले। ऐसी छोटी छोटी बच्चियाँ बड़ों बड़ों को बैठकर नॉलेज दे कि बाप आए हैं शिवालय स्थापन करने। ये तो जानते हैं कि यहाँ का सब कुछ मिट्टी में मिल जाना है, जानते हैं ना। तो जब जानते हैं तो हमारे कर्मों में दिखना चाहिए कि हम विनाशी के पीछे अविनाशी कमाई को ना छोड़ें। कि एक तरफ कहते रहे कि पता है सब कुछ मिट्टी में मिलना है, लेकिन विनाशी के चक्कर में अविनाशी कमाई को छोड़ रहे हैं, तो इसका मतलब कहाँ जानते हैं। ये चने भी नसीब में नहीं आएंगे। बाबा कहते हैं ये जो कमाई कर करके भी बैंक में रख रहे हैं ये भी काम में नहीं आएगी। किनकी दबी रहेगी धूल में, किनकी राजा खाए। किसकी मुट्ठी में पांच चने अर्थात पाँच लाख होंगे। कब की बात कर रहे हैं बाबा, है ना, सिक्सटी नाइन से पहले पाँच लाख माना आज, है ना, पाँच करोड़ से ज़्यादा, पचास करोड़ जैसे। बाबा कहते हैं वो भी पांच चने जैसे हैं, क्योंकि विनाशी है, ना इस जन्म में काम आएंगे ना आगे का भाग्य बनाएंगे, वो भी ख़त्म हो जाएंगे। अभी टाइम बहुत थोड़ा है, दिन प्रतिदिन हालत खराब होती जाती है, अचानक आफतें आ जाती हैं। अभी देखो जो हाल है, कब अचानक क्या आफत आए पता नहीं। मौत भी अचानक होते रहते हैं, मुट्ठी में चने होते ही प्राण निकल जाते हैं। कमाई की, खूब इकट्ठा किया और प्राण निकल गए, तो चने तो इस जन्म में भी काम नहीं आए। तो मनुष्यों को इस बंदरपने से छुड़ाना है, मुट्ठी खुलवानी है ताकि विश्व की बादशाही ले सके। सिर्फ म्यूजियम देखकर खुश नहीं होना है, कमाल करके दिखाना है, मनुष्यों को सुधारना है। बाप तुम बच्चों को विश्व की बादशाही दे रहे हैं, बाकी तो भूगरा भी किसको नसीब में नहीं आएगा। बाकी तो क्या है, विनाश काल में कोई भी चीज़ जो कमाई की वो काम नहीं आएगी, सब खत्म हो जाएंगे। इससे तो क्यों ना बाप से बादशाही ले लो, ये सौदा अभी कर लेंगे तो बादशाही मिलेगी, फिर ये ऑफर ख़त्म हो गई तो ना वो आएगा ना ये आएगा। कोई तकलीफ़ की बात नहीं, सिर्फ बाप को याद करना है और स्वदर्शन चक्र फिराना है, है ना। और उससे फिर जो ताकत मिलती है तो सेवा करनी है।
भुगरों से मुट्ठी खाली कर हीरे जवाहरों से मुट्ठी भरकर जाना है। भुगरे माना चने, उसको छोड़े तब तो हीरे जवाहर मुट्ठी में आएंगे, तब तो बाबा को याद करने की, सेवा करने की फुर्सत निकलेगी। बाप समझाते हैं, मीठे बच्चे, इन चने मुट्ठी के पिछाड़ी तुम अपना समय क्यों बर्बाद करते हो। सुन रही हो कन्याएं? हाँ, आज बाबा खास ऐसे आह्वान कर रहे हैं, किस किस समझ में आ रहा है ना, मेरे लिए कर रहे हैं। तो बाबा कहते हैं कि चने मुट्ठी के पिछाड़ी क्यों समय बर्बाद कर रही हो। हाँ, कोई बुजुर्ग है, बाल बच्चे बहुत हैं तो उनको संभालना होता है। कुमारियों के लिए तो बहुत सहज है, कोई भी आए तो उनको समझाओ कि बाप हमको ये बादशाही देते हैं और खुद किया होगा, खुद इतनी समझ आई होगी कि अभी हमें कलयुग का किनारा छोड़ संगम युग में कमाई कर सतयुग के लायक बनना है, तो किसी को समझाएंगे तो भी तीर लगेगा। तो बादशाही लेनी चाहिए ना। अभी तुम्हारी मुट्ठी हीरों से भर रही है, लेकिन अपने अंदर तो रियलाइजेशन हो ना कि वो चने हैं और ये हीरे हैं, बाकी और तो सब विनाश हो जाएंगे। बाप समझाते हैं तुमने तिरसठ जन्म पाप किए हैं। दूसरा पाप है बाप और देवताओं की ग्लानि करना। देवताओं की भी कहानी में कैसी कैसी बातें हैं ना, माखन चुराया, वस्त्र चुराए, ऐसी बातें। और बाप की तो इतनी ग्लानि कि सर्वव्यापी कह दिया, विकारी भी बने और गाली भी दी, तो दोनों के पाप चढ़े हैं। बाप की कितनी ग्लानि की है। बाप बच्चों को बैठ समझाते, बच्चे टाइम नहीं गंवाना चाहिए। अब तिरसठ जन्मों के इतने जो पाप का बोझा है उसको, विकर्मों को विनाश करने के लिए भी बहुत टाइम चाहिए। तो टाइम गंवाएंगे तो कहाँ से फिर टाइम रहेगा। ऐसे नहीं बाबा हम याद नहीं कर सकते, बोलो बाबा हम अपने को आत्मा याद नहीं कर सकते, अपने को भूल जाते हैं। देह अभिमान में आना गोया अपने को भूलना, अपने को आत्मा याद नहीं कर सकते तो बाप को फिर कैसे याद करेंगे। बहुत बड़ी मंजिल है। बाबा कहते पहले तो देह अभिमान से छूटे, अपने को आत्मा निश्चय करें, फिर बाप की याद पक्की करें, तब विकर्म विनाश हो। तो बाबा कहते उसके पिछाड़ी अब लगना चाहिए, उन चनों के पीछे पड़े रहेंगे तो ये पुरुषार्थ कब करेंगे। सहज भी बहुत है। बाकी हाँ, माया का ऑपोजिशन तो होता है, बाबा हमेशा सावधानी देते हैं। कोई ये ना समझे कि हम ऐसे ही देवता बन जाएंगे और माया बनने देगी। माया खूब फटकाएगी, लेकिन बाबा कहते हैं माया जीत बन के पुरुषार्थ करके हमें विश्वजीत बनना है।
मनुष्य गीता आदि भल पढ़ते हैं, परंतु अर्थ कुछ भी नहीं समझते। भारत की है ही मुख्य गीता। हर एक धर्म का अपना अपना एक शास्त्र है। जो धर्म स्थापन करने वाले हैं उनको सतगुरु नहीं कह सकते। बाबा कहते सतगुरु तो एक मुक्ति, जीवन मुक्ति दाता बाप को कह सकते, बाकी धर्म स्थापन करने वाले को सतगुरु टाइटल नहीं दे सकते। ये बड़ी भूल है। सतगुरु तो एक ही है, बाकी गुरु कहलाने वाले तो ढेर हैं। कोई ने कारपेंटरी का काम सीखा, इंजीनियर का काम सिखाया तो वो भी गुरु हो गया। बाबा कहते कारपेंटर का भी काम सिखाया किसी ने, इंजीनियर का भी सिखाया तो भी गुरु हो गया। लेकिन सतगुरु टाइटल ऐसा नहीं कि किसी को भी दे सकते। हर एक सिखलाने वाला गुरु होता है, सतगुरु एक ही है। अब तुमको सतगुरु मिला है, वो सत्य बाप भी है तो सत्य टीचर भी है, इसीलिए बच्चों को जास्ती गफलत नहीं करनी चाहिए। आप समझते हो, पूरे कल्प में एक बार हमें सत्य बाप सचखंड का मालिक बनाने आए, सत्य टीचर सत्य समझाने आए हैं, सतगुरु सच्ची सच्ची मुक्ति जीवन मुक्ति देने आए हैं। तो अभी गफलत नहीं करनी है। गफलत माना टाइम वेस्ट करना, सावधान ना रहना, अटेंशन ना देना, ऐसी गफलतें नहीं करनी। यहाँ से अच्छी रीति रिफ्रेश होकर जाते हैं, फिर घर जाने से यहाँ का सब भूल जाते हैं, है ना। अभी देखो मुरली सुन रहे हैं, कितना पारा चढ़ रहा है, नशा खुशी सब, फिर सोडा वाटर हो जाता है। क्यों? मित्र संबंधियों का मुख देखते हैं, देह अभिमान में आते हैं और सारा ज्ञान भूल जाता है। गर्भ जेल में भी बहुत सज़ाएं मिलती हैं। आत्मा जब एक शरीर छोड़कर गर्भ में जाती है तो गर्भ जेल में सारे साक्षात्कार होते हैं पिछले जन्म के, बहुत सज़ाएं मिलती हैं, त्राही त्राही करती है, अंजाम भी करती है, प्रॉमिस भी करती है, फिर पाप नहीं करेंगे, फिर क्या देह अभिमान में आते ही भूल जाती है। वहाँ तो गर्भ महल होता है, विकर्म कोई होता नहीं जो सज़ा खानी पड़े। लेकिन बाबा कहते हैं अब गर्भ जेल में और नहीं जा सकते, अब तो गर्भ महल में जाना है। तो सारी बातें, सारे हिसाब किताब यहीं चुक्त करने हैं, इसीलिए अभी गफलत नहीं करनी है। यहाँ तुम बच्चे समझते हो हम बाप से सम्मुख पढ़ रहे हैं, बाहर अपने घर में तो ऐसे नहीं कहेंगे, वहाँ समझेंगे भाई पढ़ाते हैं, है ना। सेंटर्स पर तो आत्मा भाई पढ़ाते हैं।
यहाँ तो डायरेक्ट बाप के पास आए हैं मधुबन में। बाप बच्चों को अच्छी रीत समझाते हैं। बाप की और बच्चों की समझाने में तो फ़र्क हो जाता है। बाप बैठ बच्चों को सावधान करते हैं, है ना। इसीलिए मुरली सुननी पड़े, क्योंकि बाबा की समझाने में बच्चों की समझाने में फ़र्क होता है। बच्चे बच्चे कहकर समझाते हैं और बाबा कितनी सावधानी देते हैं, है ना। समय के प्रति आज बाबा कितना सावधान कर रहे हैं कि बाबा बैठे नहीं रहेंगे, इसलिए अभी नहीं तो कभी नहीं। तुम शिवालय और वैश्यालय को समझते हो, बेहद की बात है। अभी बुद्धि विशाल बुद्धि बनी है तो शिवालय और वैश्यालय का अंतर बुद्धि में बैठता है, वरना कहे वहाँ खुशी है, वहाँ शांति है, यहाँ नहीं है, इन बातों से ज़्यादा समझ नहीं आता। लेकिन अभी बुद्धि में क्लियर बैठा है, शिवालय क्या वैश्यालय क्या। बाप बैठ, बाबा कहते हैं ये क्लियर कर दिखाओ तो मनुष्यों को कुछ मज़ा आए, है ना। अपनी बुद्धि से इतने अच्छे चित्र बनाए स्पष्ट, जो उनकी भी बुद्धि में आए कि क्या दुनिया है और क्या बनने वाली है, तो उनको भी कुछ मज़ा आए और फिर वो टेस्ट आकर्षित करें तो पुरुषार्थ करें। वहाँ तो ऐसे ही हंसी कुड़ी में समझाते हो, सीरियस होकर समझाओ तो अच्छी रीति समझे, है ना। सीरियस होकर समझाना पड़े। हंसी कुड़ी अपनी जगह है, थोड़ा बहुत ह्यूमर तो चाहिए, लेकिन बाबा कहते हैं ये बड़ी सीरियस बात है, बुद्धि में बैठनी चाहिए कि सचमुच शिवालय बन रहा है और हमें पुरुषार्थ कर वहाँ जाना है। रहम करो अपने पर, क्या इस वैश्यालय में ही रहना है, है ना। और अपने पर रहम नहीं करेंगे, पुरुषार्थ नहीं करेंगे तो कैसे जाएंगे शिवालय में। बाबा के ख्यालात तो चलते हैं ना, कैसे कैसे समझाएं। जो सर्विस करते हैं उनके ख्यालात चलते हैं। बाबा तो नंबर वन सर्विसेबल है। बच्चे कितनी मेहनत करते हैं फिर भी जैसे डिब्बी में ठिकरी है ना, बुद्धि में बैठता नहीं है। हाँ हाँ करते जाते, बहुत अच्छा है, गांव में समझाना चाहिए कहेंगे, है ना। खुद नहीं समझते, कहेंगे हमारे गांव में खोल दो सेंटर, हमारे गांव में समझाएं। साहूकार पैसे वाले लोग तो समझेंगे भी नहीं। बाबा कहते धन का नशा ऐसा होता बहुत कम समझते हैं, बिल्कुल अटेंशन ही नहीं देंगे, क्योंकि बुद्धि में माया ने ऐसा भ्रम डाल रखा है कि हम तो जैसे स्वर्ग में ही बैठे हैं। वो पिछाड़ी में आएंगे फिर तो टू लेट हो जाएंगे, ना उनका धन काम में आएगा ना योग में रह सकेंगे। समझा? सफल करने के समय सफल कर लेना है, योग करने के समय कर लेना है। पिछाड़ी में तो धन की भी आवश्यकता नहीं रहेगी और योग भी नहीं लगेगा, क्योंकि बातें इतनी हो जाएंगी कि उस समय योग में रहना चाहिए तो नहीं रह सकेंगे। उस समय बहुत काल का अभ्यास ही काम आएगा।
बाकी हाँ सुनेंगे तो प्रजा में आ जाएंगे। गरीब बहुत ऊंच पद पा सकते हैं, है ना, जो पहले से बलिहार जाते हैं। तुम कन्याओं के पास क्या है? कन्या को गरीब कहा जाता है क्योंकि बाप का वर्षा तो बच्चे को मिलता है, है ना। कन्याओं को पहले, अभी लॉ तो बन गया कि कन्या भी हिस्सेदार है प्रॉपर्टी में, लेकिन पता नहीं मिलता कितना है। लेकिन बाबा कहते उस समय तो लॉ भी नहीं था कि कन्या हिस्सेदार है, तो कन्या तो गरीब है। बाकी कन्या दान दिया जाता है तब विकार में जाती है। कहेंगे शादी करो तो पैसे देंगे, पवित्र रहना है तो एक पाई भी नहीं देंगे। मनोवृत्ति देखो कैसी, रावण राज्य कैसा है। कन्या को कहेंगे शादी करोगे ना तो इतने लाख लगाएंगे तुम्हारी शादी में, लेकिन पवित्र रहेंगे तो कुछ नहीं देंगे, है ना। तुम कोई से भी डरो मत, बाबा कहते कोई बात से नहीं डरो। खुली रीति समझाना चाहिए, फुर्त होना चाहिए, समझाने में भी निडर होकर समझाना चाहिए। सत्य समझा रहे ना शिव बाबा का ज्ञान, निडर होकर समझाना है। तुम तो बिल्कुल सच कहते हो, यह है संगम युग। तो उस तरफ है चने मुट्ठी, इस तरफ है हीरों की मुट्ठी। अभी तुम बंदर से मंदिर लायक बनते हो। पुरुषार्थ कर हीरे जैसा जन्म लेना चाहिए ना। हीरे जैसा जन्म तो तब मिले जब पुरुषार्थ करें, है ना। क्योंकि कोर्स कर लिया, ज्ञान सुन लिया, लेकिन ब्राह्मण बने, तन मन धन सफल करें, पवित्र बने, पुरुषार्थी बने, उसके लिए भी हिम्मत चाहिए। शक्ल भी बहादुर शेरनी जैसी होनी चाहिए। कोई कोई की शक्ल जैसे रीढ़ बकरी मिसल है, है ना। सामने वाले को भी लगता है थोड़ा फुफकार देंगे तो डर जाएंगे। ऐसे नहीं, अपनी पर्सनालिटी भी ऐसी होनी चाहिए, शेरनी जैसी। थोड़ा आवाज़ से डर जाएंगे। तो बाप सभी बच्चों को खबरदार करते हैं। आज बाबा बहुत सावधानी दे रहे हैं। कन्याओं को तो फंसना नहीं चाहिए, है ना। फंसे तो फंस गए ना, फिर फंसे तो फिर तो पूरे हिसाब किताब निकल आते हैं, पूरे जीवन उसी कर्म बंधन में चली जाती। फंसना नहीं है। जैसे आप देखो सड़क पर चल रहे हैं, फंस गए गड्ढे में, गिर गए तो हड्डी पसली खत्म, लेकिन ध्यान से चले तो बचे रहेंगे। और ही बंधन में फंसेंगे तो फिर विकार के लिए डंडे खाएंगे, है ना। कर्म बंधन तो ऐसा होता है, एक के बाद एक कर विकर्म करते बंधन में बनते चले जाते।
ज्ञान अच्छी रीति धारण करेंगी तो विश्व की महारानी बनेंगी। तो सोचो कहाँ उस तरफ गड्ढा और इस तरफ विश्व की बादशाही, लेकिन फंस गए तो फंस गए, इसलिए बहुत सावधान रहना है। बाप कहते मैं तुमको विश्व की बादशाही देने आया हूँ, परंतु किसी किसी के नसीब में नहीं है। बाप है ही गरीब निवाज और गरीब है कन्याएं। आज बाबा कहते हैं सबसे गरीब कौन है? कन्याएं, है ना। ना मायका उनका, ना ससुराल उनका, है ना, कुछ भी उनका नहीं। तो बाबा कहते हैं इसीलिए कन्याएं घर में जन्म लेती हैं, लेकिन कहेंगे तुम्हारा कुछ भी नहीं। तो इस प्रकार से बुद्धि भी जो है वो फ्री रहती है। तो बाबा कहते हैं माँ बाप शादी नहीं करा सकते हैं तो दे देते हैं, ऐसे भी बहुत होते हैं, शादी नहीं करा सकते तो दे देंगे कि भाई कन्या को है ना रखो। लेकिन बाबा कहते तो उनको नशा चढ़ना चाहिए। फिर ये ना सोचे हमारी शादी नहीं हुई इसलिए हम ऐसे बने, नहीं, हमारी तकदीर ऊंची है इसलिए हम भगवान के बने। हम अच्छी रीति पढ़कर पद तो अच्छा पाएं, फिर ये सोचना है कि कितनी ऊंची मेरी तकदीर है, मैं और बनाऊं। अच्छे स्टूडेंट जो होते हैं वो पढ़ाई पर ध्यान देते हैं, हम पास विद ऑनर हो जाएं, उनको ही फिर स्कॉलरशिप मिलती है। स्कॉलरशिप माना क्या? 21 जन्म सुख शांति संपत्ति का अकिचार राज्य बिना किसी मेहनत के। जितना पुरुषार्थ करेंगे उतना ऊंच पद पाएंगे, वो भी 21 जन्मों के लिए। यहाँ है अल्पकाल का सुख, आज कुछ मर्तबा कल मौत आ गया तो खलास। यहाँ क्या है, है ना, कमाया खत्म हो गया, खत्म सारी कमाई। योगी और भोगी में फ़र्क तो है ना। योगी की कमाई सच्ची कमाई है, शरीर के छूटा तो भी आत्मा लेकर जाएगी। भोगी की कमाई है ना, भोगने तक भी शरीर साथ देगा या नहीं पता नहीं। तो बाप कहते गरीबों पर ज़्यादा अटेंशन दो, साहूकार मुश्किल उठाएंगे। सिर्फ कहते बहुत अच्छा है, ये संस्था बहुत अच्छी है, बहुतों का कल्याण करेगी, अपना कुछ भी कल्याण नहीं करते। लेकिन बाबा ने कहा ना पिछाड़ी में आएंगे, अभी तो पिछाड़ी का समय है, अभी साहूकारों की भी बुद्धि नरम हो गई है। बहुत अच्छा कहा, बाहर गए खलास। माया डंडा उठाकर बैठी है जो हौसला ही गुम कर देती है, है ना, संकल्प ही ढीले हो जाते हैं। इतनी आराम की जीवन होती है, इतना मनमत पर चलते हैं कि हौसला ही श्रीमत पर चलने का माया ख़त्म कर देती है। एक ही थप्पड़ लगाने से अक्ल चट कर देती है। बाप समझाते भारत का हाल देखो क्या हुआ है। बच्चों ने ड्रामा को तो अच्छी रीति समझा है ना, तो अभी भारत को सिरताज कौन बनाएगा? हम बच्चे। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप के रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की मीठे मीठे सिकी लधे मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। ओम शांति। धारणा के लिए मुख्य सार है, चने मुट्ठी छोड़ बाप से विश्व की बादशाही लेने का पूरा पुरुषार्थ करना है। किसी भी बात में डरना नहीं है। निडर बन बंधनों से मुक्त होना है। अपना समय सच्ची कमाई में सफल करना है। इस दुख धाम को भूल शिवालय अर्थात शांति धाम सुख धाम को याद करना है। माया के विघ्नों को जान उससे सावधान रहना है। वरदान है गीता का पाठ पढ़ने और पढ़ाने वाले नष्टो मोहा स्मृति स्वरूप भव। बाबा कहते गीता ज्ञान का पहला पाठ है अशरीरी आत्मा बनो और अंतिम पाठ है नष्टो मोहा स्मृति स्वरूप बनो। लेकिन पहला पाठ नहीं पढ़ेंगे तो अंतिम कैसे पढ़ेंगे? तो पहले तो अशरीरी आत्मा बने तब तो स्मृति स्वरूप बनेंगे। पहला पाठ है विधि और अंतिम पाठ है vidhisesiddhi। तो हर समय पहले स्वयं ये पाठ पढ़ो, फिर औरों को पढ़ाओ। ऐसा श्रेष्ठ कर्म करके दिखाओ जो आपके श्रेष्ठ कर्मों को देख अनेक आत्माएं श्रेष्ठ कर्म करके अपने भाग्य की रेखा श्रेष्ठ बना सके। आत्म अभिमानी स्थिति बनाकर उस स्थिति में हर कर्म करते हैं और आत्मा का पाठ भी दूसरे को पढ़ाते हैं तो हर एक को प्रेरणा मिलती और वो भी अपना भाग्य बनाते और हमारा भी भाग्य बनता। और इस पहले पाठ के द्वारा ही सिद्धि हो जाती, नष्टो मोहा स्मृति लब्धा बन जाते। स्लोगन है, परमात्मा स्नेह में समाये रहो तो मेहनत से मुक्त हो जाएंगे। हर कर्म करते ऐसे अनुभव करें कि हम परमात्मा स्नेह में समाये हुए हैं और बाबा के इस परमात्मा स्नेह में तो सर्व संबंधों का सुख, सर्व प्राप्तियों के खजाने का अनुभव है। तो ऐसे सर्व प्राप्ति स्वरूप सर्व संबंधों के रस में डूबे हुए जब हर कर्म करते हैं तो कर्म का बोझ या मेहनत अनुभव नहीं होती। अच्छा, अभी अव्यक्त इशारे सुनेंगे। आज 20 तारीख के अव्यक्त इशारे।
20 जून 2024 के अव्यक्त इशारे। फरिश्तों की दुनिया में रहकर इस साकार दुनिया में कर्म करने के लिए आओ, रहो वहाँ, यहाँ कर्म करने आओ। कर्म किया, कर्मयोगी बने, फिर फरिश्ता बन जाओ। यही अभ्यास करते रहो। सदा यही स्मृति रहे कि मैं फरिश्तों की दुनिया में रहने वाला अव्यक्त फरिश्ता, फर्श निवासी नहीं, अर्श निवासी हूँ। अर्श माना है ना, आसमान निवासी। तो बाबा कहते हैं ना, सफ़ेद चांदनी के प्रकाश के लोक का वासी हूँ मैं फरिश्ता। यहाँ तो बस निमित्त मात्र कर्म करने आया हूँ। फरिश्ता अर्थात इस विकारी दुनिया, अर्थात विकारी दृष्टि व वृत्ति से परे रहने वाले। विकारी दुनिया में कर्म करते भी दृष्टि वृत्ति विकारी नहीं, दृष्टि वृत्ति फरिश्ते की रखते हुए कर्म किया और कर्म से फिर न्यारा हो गए। अच्छा, आज सतगुरुवार है, हम सभी साढ़े सात बजे मुरली मंथन के लिए प्रस्तुत होंगे जूम पर और आठ बीस पर प्यारे बाबा को सभी संगठन में भोग स्वीकार कराएंगे। ओम शांति।